पटना विश्वविद्यालय का 3rd round का परिणाम आ गया है और उसमें Jap और AISF का अलायंस कामयाब होते नज़र आ रहा है। जैसे कि देख रहे हैं बारह सौ पंद्रह सौ उनतीस पे आयुष है आरजेडी के सेकंड नंबर पे, और पहले नंबर पर मनीष कुमार हैं, Jap और AISF के उम्मीदवार हैं। और तीसरे नंबर पर ABVP चली गई है जो पिछले बार रेस में थी, 977 वोटों के साथ तीसरे नंबर पर है। और चौथे नंबर पर नीरज कुमार यादव जो निर्दलीय फर्स्ट राउंड में काफ़ी आगे थे, 877 वोटों के साथ तीसरे नंबर पर नज़र आ रहे हैं। और फिर जदयू का नंबर आता है नीरज नंदन का। इसी प्रकार से अंजलि सिन्हा NSUI का। और फिर अब वाइस प्रेसिडेंट का बताते हैं, क्योंकि प्रेसिडेंट में 12 कैंडिडेट कुल हैं और कहीं ना कहीं ऊपर नीचे उन लोगों में काफ़ी, अब वो सब रेस में शायद नहीं आ पाएंगे, इसीलिए हम टॉप 5 बता चुके हैं। और वाइस प्रेसिडेंट में 3rd round के बाद जो सबसे ज़्यादा चल रहा है निशांत कुमार आरजेडी के, और दूसरे नंबर पर अनुश्रिया 1440 वोटों के साथ दूसरे नंबर पर, 300 वोटों का फासला यहाँ पर दिख रहा है। और तीसरे नंबर पर प्रिया, प्रिय रंजन कुमार हैं LJP के। अब ये देखते हैं कि जनरल सेक्रेटरी के पोस्ट के लिए जो सबसे आगे चल रहे हैं प्रियंका श्रीवास्तव ABVP की, यहाँ पर एक खुशखबरी कह सकते हैं कि 2400 के आसपास सीटें, तेईस सौ चौहत्तर वोट उनको मिला, मिला है। और दूसरे नंबर पर उज्जवल कुमार दिख रहे हैं। जॉइंट सेक्रेटरी का जो है उसमें अमन राजा काफ़ी आगे चल रहे हैं 2460 वोट पर। और सेकंड नंबर पर हर्षिता दयाल, हर्षिका दयाल और ट्रेजरर के पोस्ट पे सबसे आगे चल रहे हैं निशांत कुमार, निशांत कुमार दूसरे नंबर पर, और रोमा कुमारी 1947 वोटों के साथ पहले नंबर पर है। उसके बाद निशांत कुमार और वाजिद समस हैं। इसी प्रकार से जिस प्रकार से ये रेस चल रहा है, हम लोग देखने का प्रयास करेंगे कि चौथे तीसरे राउंड में ये क्लियर हो चुका है कि NSUI और Jap का अलायंस काफ़ी कामयाब होते नज़र आ रहा है। और भी हम बताने का प्रयास करेंगे चौथे राउंड और पाँचवें राउंड पे। यहाँ पर देख रहे होंगे ये art and craft Patna university के अंतर्गत जो आता है, यहीं काउंटिंग हो रहा है। पटना विश्वविद्यालय से इसकी काफ़ी दूरी है और सारे पुलिस और महकमे को यहाँ पर रोक दी, रोकने के लिए छात्र यहाँ पर ना आ पाएँ, इसके लिए बैरिकेटिंग की व्यवस्था की गई है। और इधर ये देखेंगे इसमें मीडिया का पत्रकार बंधुओं के लिए इस जगह पे ठहरने की व्यवस्था की गई है। और भी हम कुछ लोगों से चुनाव दर चुनाव हम बताने का प्रयास करेंगे। यहाँ पर देखेंगे पुलिस प्रशासन व्यवस्था काफ़ी चाक चौबंद नज़र आ रही होगी।
चुनाव पटना विश्वविद्यालय के चुनाव का और भी हम परिणाम का बताते रहेंगे। चौथे और पाँचवें राउंड का कुछ ही क्षण में आ जाएगा। रात एक बजी है अभी और तीन बजे तक आशा है कि सारा रिजल्ट क्लियर हो जाएगा। अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही। Jhakas Bharat से मैं रविकांत, धन्यवाद।